Hello student, welcome to my class. मैं Ajit Singh. तो कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, मस्त। चलिए फिर स्टार्ट करें। तो आज का हमारा टॉपिक है Breathing in other animals, अन्य जंतुओं में श्वसन। तो animals such as elephants, lion, cow, goats, frog, lizard, snake, birds have lungs. Animals की अगर हम बात करें तो शेर, गाय, बकरी, मेंढक, छिपकली, सर्प, पक्षी, इन सब के अंदर लंग्स पाया जाता है इनकी चेस्ट कैविटी में, जैसे ह्यूमंस बीइंग में पाया जाता है। How do other organism breathe? तो अदर ऑर्गेनिज्म, अदर ऑर्गेनिज्म कैसे ब्रीथ करते हैं? Do they also have lungs like those of human beings? क्या इनके भी मनुष्य के फेफड़ों के जैसे ही श्वसन अंग होते हैं? जैसे मनुष्य के अंदर फेफड़े होते हैं ना श्वसन अंग, क्या इनके अंदर भी ऐसे ही श्वसन अंग होते हैं? तो let us find out. चलिए फिर पता करते हैं। देखें, सबसे पहले देखते हैं कॉकरोच। कॉकरोच जिसे तिलचट्टा भी कहते हैं। एक cockroach has small opening on the side of its body. Cockroach के अंदर जो उसकी साइड होती है ना, बॉडी की साइड, जिसे पार्श्व साइड बोल देते हैं, पार्श्व भाग बोलते हैं, तो उसमें स्मॉल ओपनिंग होती है, छिद्र होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं। Other insect also have similar openings, और कुछ अन्य इंसेक्ट जो कीट होते हैं ना, उनके अंदर भी इस तरीके की ओपनिंग पाई जाती है। These opening are called spiracles. इस ओपनिंग को हम स्पाइरेकल्स बोलते हैं या श्वसन छिद्र बोला जाता है। चलिए बूझो की बात को देख लेते हैं। Boojho want to know if cockroach, snail, fish, earthworm, ants and mosquito also have lung. इनके लंग्स होते हैं। <clears throat> तो बूझो जानना चाहता है कि क्या कॉकरोच, घोंघे, मछली, केंचुए, चींटी और मच्छर में भी फेफड़े पाए जाते हैं? तो इसका जवाब बूझो अभी धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिलता चला जाएगा। चलिए फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। पहले insects have a network of air tubes called trachea. जो कीट होते हैं ना, कीड़े, कीट्स के अंदर, कीट के अंदर एक नेटवर्क होता है, यानी कि एक जाल होता है ट्यूब्स का, जिसको हम ट्रैकिया बोलते हैं, जो कि गैसियस एक्सचेंज में काम आता है। Oxygen rich air rush through spiracle into the tracheal tubes, diffuse into the body tissue and reach every cell of the body. तो जो ऑक्सीजन रिच एयर होती है वो स्पाइरेकल के थ्रू ट्रैकियल ट्यूब में आती है और ट्रैकियल ट्यूब से ये डिफ्यूज हो जाती है, पूरी बॉडी के टिश्यूज में फैल जाती है। अब बॉडी टिश्यूज से ये प्रत्येक कोशिकाओं को ऑक्सीजन पहुंच जाती है। ठीक है। Similarly इसी प्रकार carbon dioxide from the cells goes into the tracheal tubes. इसी प्रकार जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है वो सेल से होती हुई ट्रैकियल ट्यूब में जाती है और मूव्स आउट थ्रू स्पाइरेकल और स्पाइरकल के थ्रू बाहर निकाल दी जाती है। These air tubes और trachea are found only in insect and not in any other group of animal. तो ये जो ट्यूब्स हैं, एयर की जो ये ट्यूब्स हैं या जिसको हमने ट्रैकिया बोला है, ये ट्रैकिया केवल इंसेक्ट्स के अंदर पाए जाते हैं, यानी कीट्स के अंदर पाए जाएंगे, कीड़े मकोड़े, कीड़े कीड़ों के अंदर पाए जाएंगे। बाकी और एनिमल्स के अंदर इस तरीके का कोई भी सिस्टम नहीं होता है। देखिए यहाँ पे ये हो गया ट्रैकिया, ये साइड व्यू दिखाया गया आपको। तो ये रही ट्यूब्स। तो इन ट्यूब्स के थ्रू एयर जो होती है बॉडी के टिश्यूज तक पहुंची है, टिश्यूज से ऑक्सीजन रिच एयर जो होती है प्रत्येक कोशिका तक पहुंच जाती है। अब उसी प्रकार जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है वो सेल से आती है ट्रैकियल ट्यूब में, और ट्रैकियल ट्यूब से वो फिर कहाँ जाती है, इन स्पाइरेकल की हेल्प से बाहर निकाल दी जाती है। इस तरीके से जो इंसेक्ट होते हैं उनके अंदर रेस्पिरेशन पाया जाता है, ब्रीथिंग पाई जाती है, मतलब ब्रीथिंग। ठीक है, चलिए आगे की तरफ बात करते हैं। अर्थवॉर्म ले लेते हैं। अर्थवॉर्म में आते हैं हमारे, अर्थवॉर्म किसे कहते हैं, केंचुआ। चलिए, जो कि किसानों के मित्र होते हैं। Recall from chapter number 9 of class 6 that earthworm breathe through their skin. तो याद कीजिए चैप्टर 9 में आपने पढ़ा है, चैप्टर 9 इन क्लास 6, क्लास 6 के चैप्टर 9 में आपने अर्थवॉर्म के बारे में पढ़ा है कि अर्थवॉर्म अपनी त्वचा से सांस लेते हैं। The skin of an earthworm feels moist and slimy on touching. Earthworm की जो स्किन होती है ना वो मॉइस्ट होती है और स्लीमी होती है, यानी चिपचिपी होती है टच करते हैं जब। Gases can easily pass through them, gas इनसे आसानी से पास हो जाती है। Through, though frog have a pair of lungs, यद्यपि मेढक के अंदर एक जोड़ी लंग्स पाए जाते हैं, like human beings, human beings की तरह, they can also breathe through their skin, लेकिन ये भी अपनी स्किन से सांस ले सकते हैं। Which is moist and slippery, जो कि मॉइस्ट और स्लिपरी होती है, ठीक है, लसलसी होती है। बूजो है, Boojho has seen in television program that whale and, uh, dolphins often come, come up to the water surface. They even release a foundation, uh, a fountain of water sometimes while moving upward. Why do they do so?
तो अब आते हैं जी बूझो का फिर से एक क्वेश्चन आ गया है, तो बूझे के क्वेश्चन को देखें। चलिए जी बूझो क्या कहना चाहते हैं। बूझो कह रहे हैं बूझो हैज सीन टेलीविज़न, बूझो ने टेलीविज़न में देखा आ, कि वेल डॉल्फिन अक्सर पानी की सतह पर ऊपर की तरफ आ जाती हैं। जो वेल होती हैं, डॉल्फिन होती हैं, इनको इन्होंने अक्सर देखा है कि वो वाटर की सरफेस पर आ जाती हैं ऊपर की तरफ। कभी-कभी ऊपर की ओर आते समय वे पानी की फुहार भी छोड़ती हैं। वे ऐसा क्यों करती हैं? तो बूझो भाई, इसका भी आंसर आपको जल्दी मिलने वाला है। ठीक है, तो चलिए फिर देखते हैं ब्रीथिंग अंडर वाटर। तो अब पता करते हैं कि वाटर के अंदर किस तरीके से श्वसन होता है। ठीक है, श्वसन वाटर के अंदर कैसे होता है उसके बारे में देखते हैं। Can we breathe and survive in water? क्या हम पानी में सांस लेकर जीवित रह सकते हैं? There are many organisms which live in water. यहाँ बहुत सारे ऐसे जीव पाए जाते हैं जो कि पानी में रहते हैं। How do they breathe under water? तो वो पानी में कैसे सांस लेते होंगे? You have study in class six that gills in fish help them to use oxygen dissolve in water. आपने कक्षा छः में पढ़ा था कि गिल्स जो होते हैं ना, मछलियों के अंदर गिल्स सहायता करते हैं उनकी पानी में घुली हुई ऑक्सीजन का यूज करने में। Gills are projection of the skin. Gills जो होते हैं ये उभारनुमा रचना होती है जो कि इनकी स्किन त्वचा पे पाई जाती हैं। You may wonder how gills help in breathing. तो आपको, आपको आश्चर्य होगा कि किस तरीके से गिल्स ब्रीथिंग में सहायता करते हैं। Gills are well supplied with blood vessels. Gills जो होती है ना, गिल्स के अंदर वेल सप्लाइड, बहुत अच्छी संख्या में, बहुत ज़्यादा संख्या में ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं जो कि गैसियस, गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करती हैं। इस तरीके से मछलियों के अंदर श्वसन पाया जाता है। ठीक है, समझ में आया। अब आती है बात बूझो के क्वेश्चन की। जी बूझो कह रहे थे कि भाई डॉल्फिन और ये व्हेल मछली है ये बार बार सतह पर आ जाती हैं। उन्होंने ऑफ्टन देखा है कि कुछ समय बाद में सतह पर आ जाती हैं, यानी ऊपर की तरफ आ जाती हैं। तो उसकी रीज़न ये होता है कि इनके अंदर गिल्स नहीं पाए जाते, जैसे बाकी मछलियों में पाए जाते हैं वैसे इनके अंदर नहीं पाए जाते, इनके अंदर लंग्स पाए जाते हैं और इसीलिए ये बार बार वाटर की सरफेस पे आती हैं और ऑक्सीजन को लेती हैं, मतलब एयर को अंदर लेती हैं और फिर से आती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल जाती हैं। ठीक है, समझ में आ गया भाई बूझो। ठीक है, चलिए फिर आगे चलें।
Do plant also respire? क्या पौधे भी श्वसन करते हैं? Like other organism, plant also respire for their survival as you have learned in class 6. अन्य जीवों की भांति पौधे भी जीवित रहने के लिए श्वसन करते हैं, जैसे कि ये आप कक्षा छः में पढ़ चुके हैं। They also take in oxygen from the air. ये एयर से ऑक्सीजन को लेते हैं and give out carbon dioxide, और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। In the cell oxygen is used to break down glucose into carbon dioxide and water as in other organism. कोशिकाओं में ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके ये ग्लूकोज को तोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को बनाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है जैसे कि अदर ऑर्गेनिज्म में होता है। In each plant each part can independently take in oxygen from the air and give out carbon dioxide. अगर मैं प्लांट की बात करूं तो प्लांट के अंदर देखिए, प्लांट के अंदर प्लांट का प्रत्येक भाग ऑक्सीजन को लेता है एयर से, एयर से ऑक्सीजन को लेता है और गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है। You have already learned in chapter 1 that the leaves of the plants have many tiny pores called stomata. आपने, आप ऑलरेडी चैप्टर 1 में पढ़ चुके हैं कि लीव्स के ऊपर छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें हम स्टोमेटा कहते हैं। 4 exchange of oxygen carbon dioxide, जिनका इस्तेमाल गैसियस एक्सचेंज में किया जाता है, यानी कि ऑक्सीजन को और कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सचेंज में होता है। पहेली want to know whether roots which are underground also take in oxygen, if so how. तो वही पहेली जानना चाहते हैं कि रूट जो कि ज़मीन के अंदर होती है अंडरग्राउंड, तो क्या वो भी रेस्पायर करती है, वो भी सांस लेती है यानी ऑक्सीजन लेती है? अगर लेती है तो कैसे लेती है? लाइक अदर animals, नहीं, like other cells, living cells of the plants, the roots cells also need oxygen to generate energy. जैसे कि अभी बताया गया था कि पौधे की प्रत्येक कोशिका, प्रत्येक भाग ऑक्सीजन को लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को निकालता है, तो इस तरीके से रूट्स भी रेस्पायर करती हैं, यानी कि ऑक्सीजन को लेती हैं और एनर्जी जनरेट करती हैं। Roots take up air from the air space present between the soil particles. Roots air को लेती हैं कहाँ से? ये जो सॉइल के अंदर एयर का जो स्पेस पाया जाता है ना, देखिए ये रूट्स हैं, अब यहाँ पे ये जो स्पेस पाया जाता है ना एयर का, यहाँ से रूट एयर को लेती हैं।
सॉइल के अंदर। सॉइल पार्टिकल में एयर स्पेस होता है, एयर स्पेसेस मिट्टी में जो एयर स्पेस होता है वहाँ से रूट के हेयर्स ऑक्सीजन को लेते हैं। ठीक है। Can you guess what would happen if a potted plant is over water? ठीक है, तो क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि क्या होगा अगर आपने एक प्लांट को, जो पॉटेड प्लांट है, गमले में एक प्लांट है, उसमें बहुत ज़्यादा पानी भर दिया है। In this chapter you learn the respiration in a vital biological process. आपने इस अध्याय में पढ़ा कि श्वसन एक महत्वपूर्ण जैविक प्रक्रिया है। All organism need to respire. प्रत्येक जीव को, यानी सभी जीवों को रेस्पिरेशन करना होगा। सभी जीवों को, all organism need to respire, सभी जीवों को रेस्पिरेशन करने की आवश्यकता होती है ताकि वो एनर्जी को जनरेट कर सके जो कि जीवन के लिए महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, तो क्या आपको पता चला कि क्या अगर आपने पॉटेड प्लांट में ज़्यादा पानी भर दिया तो क्या होगा? तो क्या होगा, जो जितने भी एयर स्पेस इसके अंदर है उन सब के अंदर वाटर भर जाएगा, रूट्स रेस्पायर नहीं कर पाएगी और प्लांट मर जाएगा। ठीक है, इसलिए हमें ज़्यादा पानी नहीं देना है पौधों को। समझ गए? आई होप आपके लेसन समझ में आया होगा। तो इसी के साथ ही हमारा चैप्टर फिनिश होता है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए tata bye bye. Keep watching the video. Thank you, thank you so much. अगर आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो प्लीज़ कमेंट करना मत भूलना। Bye, take care.